Hello friends, welcome to my YouTube channel teaching exam tips. तो लास्ट वीडियो में हमने आपसे डिस्कस किया था हिंदी का सिलेबस, तो आज हम एक हिंदी का चैप्टर कर लेते हैं। तो चलिए संज्ञा को स्टार्ट करते हैं। मैंने चैप्टर लिया है संज्ञा, तो संज्ञा को स्टार्ट करते हैं। चलिए संज्ञा, सबसे पहले तो संज्ञा होती क्या है, ये क्वेश्चन आपके माइंड में आ रहा होगा। तो मैं एक बार सिंपल सी स्टेटमेंट आपको दे देती हूँ। जो भी चीज हमें दिख जाए उसको हम संज्ञा संज्ञा कहते हैं। और संख्या नहीं, संज्ञा कहते हैं। मैं पढ़ा पढ़ा के संख्या संख्या संख्या, चलिए संज्ञा की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे। तो संज्ञा, जो भी चीज हमें दिख जाए यहाँ पर उसे हम संज्ञा कहते हैं। जैसे आप कहाँ कहाँ पे पढ़ रहे होंगे, जो फोन से आप पढ़ रहे हैं वो फोन क्या है, वो संज्ञा है। कहीं घूमने के लिए आप जाते हैं, कोई प्लेस, वो संज्ञा है। बुक जिससे आप पढ़ते हैं वो संज्ञा है, क्योंकि वो आपको दिखाई दे रही है। तो संज्ञा की एक सिंपल सी डेफिनेशन अगर हम अपने माइंड में सोचे तो ये इस तरीके से आप याद रख सकते हैं कि जो भी चीज हमें दिख जाए वो क्या है, संज्ञा है। अब मैं आपको एक पर्टिकुलर डेफिनेशन भी लिखवा देती हूँ। जिन शब्दों से किसी व्यक्ति, जाति, स्थान, भाव आदि का पता चलता है हम उसे संज्ञा कहते हैं। हम कह सकते हैं व्यक्ति, वस्तु, स्थान, भाव आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। यहाँ पर हमारे लिए ये जरूरी नहीं है कि हमें डेफिनेशन याद हो, बस हमें उसका मीनिंग पता होना चाहिए, उसका अर्थ पता होना चाहिए कि अगर हमें कोई हमारे पास कोई क्वेश्चन आता है और हमें बोलता है कि इसमें से संज्ञा क्या है, तो हम उसमें से छांट पाए या हम उसमें से उसको अलग कर पाए। उस ये आना चाहिए बस आपको। ये नहीं कि आप एक पर्टिकुलर संज्ञा की डेफिनेशन को रट के जाएं और एग्जाम में आपको लिखना है, नहीं। एम सी क्यू क्वेश्चन आते हैं हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, जो कि आपको पता ही है। तो आपको सिर्फ अर्थ पता होना चाहिए, मीनिंग पता होना चाहिए और एक्स वाई जेड से आपको कुछ नहीं लेना देना। चलिए, तो हमने यहाँ पे संज्ञा संज्ञा की डेफिनेशन देखी, व्यक्ति, वस्तु, स्थान, भाव आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। मैंने एक सिंपल स्टार्टिंग में आपको सिंपल सी चीज बताई, डेफिनेशन बताई कि जो भी चीज आपको दिख जाए, आपके सामने हो, ठीक है ना, जिसे आप टच कर पाओ, फील कर पाओ, वो सारी चीजें क्या है, संज्ञा है। जैसे भाव होता है, भाव, आप कोई बच्चा रो रहा है या फिर कोई पर्सन रो रहा है तो आप उसके फेस को देख के उसके हाव भाव, इमोशन इमोशंस को गैस कर लेते हो, ठीक है। आपको आपको पता चल जाता है कि वो क्या फील कर रहा है। अब वो जो इमोशंस होते हैं वो भी हमारे पास दो तरीके से होते हैं, एक तो होते हैं हिडन और एक होता है एक्सप्रेसिव। जो दिख जाता है वो एक्सप्रेसिव हो गए और जो हिडन है उसे नहीं बता सकते आप। तो चलिए एग्जाम्पल्स और देख लेते हैं। पहला लेते हैं व्यक्ति। तो व्यक्ति क्या होगा, कोई राजेश नाम का लड़का है तो वो कोई व्यक्ति हो गया, ठीक है। सोनू ले लीजिए, राम ले लीजिए, मोस्टली हम राम को लेते हैं हर एग्जाम्पल। राम खाना खाता है, राम राम कूदता है, राम सोता है, ये हम हमारे टीचर्स भी हमें यही पढ़ाते थे, राम खाता है, सीता ये, कृष्ण ये, कृष्ण तो बहुत कम ही है, राम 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 और राधा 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 सीता। चलिए वस्तु, वस्तु आपकी हो गई कुर्सी, कुछ भी ले लीजिए, मेज, ठीक है ना। भाव या फिर स्थान, स्थान पे आपका आ जाएगा कोई भी स्थान का नाम, जैसे कानपुर, दिल्ली शहर का नाम ले लीजिए, स्थान का नाम ले लीजिए, रेड फोर्ट हो गया, इस तरीके से, ठीक है। स्थान का नाम कानपुर है ना, लिख लेते हैं ताकि आप स्क्रीनशॉट ले पाए, ठीक है। नेक्स्ट हो गया भाव, सुंदर, ठीक है। अगर सुंदर लड़की है तो आप देख सकते हो कि वो सुंदर है या बदसूरत है या जो भी है। वैसे तो हर इंसान ही सुंदर होता है, आ, किसी के फेस स्ट्रक्चर या फेशियल एक्सप्रेशन देख के हम उसको नहीं बोल सकते कि वो अच्छा है या बुरा, ठीक है। तो हर व्यक्ति ही सुंदर होता है, ऐसे किसी को नहीं कहना चाहिए कि वो अच्छा है या बुरा है, सभी अच्छे होते हैं, अपने लिए तो स्पेशली होते ही होता है और बाकियों का पता नहीं। चलिए तो आगे कर लेते हैं फिर। अब यहाँ पर हम करेंगे संज्ञा के प्रकार, संज्ञा के कितने प्रकार होते हैं, ठीक है। तो संज्ञा के हमारे पास पांच प्रकार होते हैं, आपने नाम तो पढ़ा ही होगा। चलिए तो नाम, संज्ञा को नाम कहते हैं इंग्लिश में। तो अब हम कर लेते हैं आगे संज्ञा के प्रकार। संज्ञा के प्रकार वैसे पांच होते हैं, ठीक है, पर लेकिन ये भी दो कंडीशंस पे दो भावों में डिवाइड है हमारे। तो फर्स्ट है रचना के आधार पर और सेकंड है अर्थ के आधार पर।
टोटल कितने हैं संज्ञा के प्रकार? पांच। इनमें भी दो कैटेगरी है, दो तरीके से डिवाइड है, रचना के आधार पर और अर्थ के आधार पर। अब आप बोलोगे कि अर्थ के आधार पर कितने हैं और रचना के आधार पर कितने हैं, ठीक है। तो रचना के आधार पर हमारे होते हैं तीन और अर्थ के आधार पर हम मानते हैं पांच, ठीक है। अगर आपसे कोई पूछे, क्वेश्चन आ जाता है कि रचना के आधार पर संख्या के प्रकार बताइए, तो आप कितने लिखोगे? रचना के आधार पर तीन। और अगर क्वेश्चन आ जाए अर्थ के आधार पर कितने हैं, ठीक है, तो आप करोगे ऑप्शन में टिक फाइव। और ठीक है, अगर आपसे टोटल पूछ लेता है तो टोटल के लिए आप फाइव ही करोगे, ठीक है। तो चलिए, ये तो इसमें थोड़ा डीप हो जाता है, डीप क्वेश्चन आता है, पर आजकल डीप ही क्वेश्चन पूछ रहे हैं, जैसा कि आप देखते ही होंगे, ठीक है। तो चलिए अब देख लेते हैं कि हमारे वो पांच प्रकार कौन कौन से हैं, ठीक है। पहला है जातिवाचक, या पहले लिख लीजिए व्यक्तिवाचक, व्यक्तिवाचक, ठीक है। सेकंड हो गया जातिवाचक, थर्ड हो गया भाववाचक, फोर्थ हो गया द्रव्यवाचक और फिफ्थ हो गया समूहवाचक, ठीक है जी। हमने अब तक क्या देखा? संज्ञा के प्रकार, पहले संज्ञा देखा, संज्ञा की डेफिनेशन देखी, ठीक है जी। फिर आपने संज्ञा के प्रकार बताए, फाइव होते हैं, हमने दो तरीके से बताया, रचना के आधार पर पूछे तो तीन, अगर अर्थ के आधार पर पूछता है तो पांच, ठीक है। फिर अब कौन कौन से वे प्रकार हैं संज्ञा के? जातिवाचक, सॉरी व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक, द्रव्यवाचक, समूहवाचक। ये हमारे के पांचों के पांचों प्रकार है। अब आप इनकी डेफिनेशंस और एग्जांपल्स और कर लीजिए, ठीक है। चलिए हम इसको रब कर देते हैं, वन बाय वन कर लेते हैं, देख लीजिए आप एक बार और। चलिए मैं अब रब कर देती हूँ। चलिए तो पहला देख लेते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा।
ठीक है, जो शब्द किसी विशेष व्यक्ति, प्राणी, ठीक है ना, वस्तु, स्थान आदि के बारे में बोध कराते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा। मतलब किसी स्पेशल व्यक्ति की बात हो रही हो, किसी स्पेशल या स्पेसिफिक स्थान की बात हो रही हो, तो हम उसे तो उसको हम किस कैटेगरी में रखते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा। ठीक है ना, यहाँ पर मैं मेंशन कर देती हूँ, डेफिनेशन तो मैंने बोल दी है, स्पेशल या फिर स्पेशल ही लिख लीजिए बस, स्पेशल पर्सन, सॉरी विशेष लिख लेते हैं, हम बोलोगे कि इंग्लिश हिंदी की क्लास है, चलिए विशेष लिख लेते हैं, ठीक है ना। किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु, स्थान, ठीक है ना, आदि का बोध कराते हैं, वो शब्द व्यक्ति वाचक संज्ञा कहलाते हैं। एग्जाम्पल के लिए राम, राधा, राजेश आदि। या स्थान में लिखेंगे तो कानपुर, ठीक है। भाव में लिखोगे या फिर स्थान या वस्तु, मेज, वस्तु में लिखोगे तो ठीक है, ये तो नॉर्मल सी आपको पता ही होगा। चलिए नेक्स्ट कर लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा जातिवाचक संज्ञा, यहीं पर चेंज कर लेते हैं, जातिवाचक संज्ञा, ठीक है ना। यहाँ पर जातिवाचक में क्या होगा? जो शब्द किसी जाति का बोध कराते हैं, ठीक है, किसी जाति का बोध कराते हैं। जाति में हमारा क्या क्या आ गया?
जैसे लड़का हो गया, नारी हो गई, ठीक है ना, औरत हो गई, नारी औरत एक ही है वैसे, है ना, आदमी, ठीक है ना, जाति, मतलब कोई विशेष जाति का बोध कराते हैं तो उन्हें हम क्या कहते हैं, तो उन्हें हम क्या कहते हैं, जातिवाचक संज्ञा। ठीक है, जो शब्द किसी, लिख भी देती हूं मैं यहाँ से पूरा मिटा देता है, जो शब्द किसी विशेष जाति का बोध कराते हैं उसे हम क्या कहते हैं, जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। ठीक है, इसका एग्जाम्पल लिख लीजिए, उदाहरण, ठीक है, लड़का, उपन्यास, ठीक है, नदी। अब जैसे नदी है, नदी तो बहुत सारी होती है, गंगा हो गई, यमुना हो गई, ठीक है, तो पर लेकिन जो नदी है वो सारी ही नदियों को इंक्लूड रखती है, मतलब वो उनकी जाति का बोध कराती है। ठीक है जी, तो चलिए नेक्स्ट कर लेते हैं फिर द्रव्यवाचक संज्ञा। ठीक है ना, देख लीजिए आप एक बार, यहाँ पे चेंज कर देते हैं, पूरा ही हटा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसी वस्तुएं जिनसे दूसरी वस्तुएं बनाई जा, जाए जाती हैं, शॉर्ट में याद कर लीजिए, मतलब जो ऐसी वस्तुएं जिनसे दूसरी वस्तुएं बनाई जाए, ठीक है, मतलब द्रव्य में हम उन्हें लेते हैं जो मटेरियल होते हैं, गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया, है ना, वुड हो गया, लकड़ी हो गई, सोना हो गया, चांदी हो गया, इन सारी चीजों को हम कहाँ कैलकुलेट करते हैं, कहाँ लाते हैं, मैथ्स मैथ्स मैथ्स। चलिए हिंदी पढ़ रहे हैं, मुझे बार बार अपने आप को याद दिलाना पड़ता है, सॉरी। चलिए मैं दोबारा से एक बार एक्सप्लेन करती हूँ कर देती हूँ। ऐसी वस्तुएं जिनसे दूसरी वस्तुएं बनाई जाए, ठीक है, मतलब जैसे हमारा सोना होता है तो सोने से हमारा हार भी बनता है, कंगन भी बनते हैं, ठीक है, बहुत सारी चीजें होती हैं, तो वो सारी चीजें हम कहाँ यूज करेंगे, द्रव्यवाचक संज्ञा में यूज करेंगे। ठीक है, उनको हम कहाँ लेके आएंगे, कि, किस संज्ञा में रखेंगे, उसको हम द्रव्यवाचक संज्ञा में रखेंगे। ठीक है, जैसे हमारा, ठीक है, एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। पहले तो डेफिनेशन, ऐसी वस्तुएं जिनसे दूसरी वस्तुएं बनाई जाएं। उदाहरण चांदी, ठीक है जी, दो ही बहुत है, ठीक है ना। ऐसी वस्तुएं जिनसे दूसरी वस्तुएं बनाई जाएं तो उन्हें हम, जैसे हम इंग्लिश में मटेरियल नाउन होता है आपका, उसमें आएगा ये, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट कर लेते हैं, दो ही रह गई है। नेक्स्ट है हमारी समूहवाचक। समूहवाचक, ठीक है। डेफिनेशन इसकी, ऐसे शब्द जो प्राणी या फिर वस्तु के समूह को बोध कराएं, ठीक है, या बोध कराएं, ऐसे शब्द जो प्राणी या वस्तु का, सॉरी वस्तु का नहीं, वस्तु के वस्तु के समूह का बोध कराएं, ठीक है जी, उसे समूहवाचक संज्ञा कहते हैं, ठीक है जी। एग्जाम्पल के लिए, या सॉरी उदाहरण, सेना, ठीक है, टीम, या फिर गुच्छा लिख लीजिए, ठीक है ना, बस दो ही बोलते वैसे तो, जैसे गुच्छा हो गया है ना, और हमारी गैंग हो गया है ना, ये सारी की सारी क्या और क्या किस में जाती है, ये हमारी समूहवाचक संज्ञा में आती है। चलिए तो अपना फिफ्थ पार्ट और कर लेते हैं, फिफ्थ टाइप जो कि है भाववाचक संज्ञा। चलिए तो पांचवा भेद कर लेते हैं जो कि है हमारा भाववाचक संज्ञा। भाववाचक संज्ञा, जिन शब्दों से हमें भाव का पता चलता है, जैसे गुस्सा, बेईमानी, डर, बुढ़ापा इत्यादि शब्द, ठीक है ना। ये जो सारे शब्द हैं इन सब में क्या चल रहा है, भाव का पता चल रहा है, ठीक है। तो इनको हम कहाँ रखेंगे, इनको हम भाववाचक संज्ञा में रखते हैं। अब जो ये लास्ट भेद था हमने कर, आखिरी भेद था ये कर लिया है। अब यहाँ पर हमारा संज्ञा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। तो अब हम जो है इसे नेक्स्ट चैप्टर जो है वो नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।